हाय एवरीवन, मैं हूं अभिषेक और आज हम लोग Quadratic Equation की exercise 4a के क्वेश्चन 36 से सॉल्व करने वाले हैं। पिछली वीडियो में हम लोगों ने क्वेश्चन 35 तक के सारे सॉल्व किए थे और जैसे उन क्वेश्चन को सॉल्व किया था ना, वैसे ही आज हम लोग क्वेश्चन नंबर 36 से आगे के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो चलो शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 36 से। Question 36 two x square minus x plus one by eight equals to zero. यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि डिवाइड में 8 है, हमें यहाँ पर डिवाइड से सबसे पहले 8 को हटाना होगा। यहाँ पर आ जाओ सोल्यूशन पे, यहाँ पर सभी के अपॉन में 1 कर देते हैं और यहाँ पर हम लोग ले लेते हैं 8। 8 टू जा हो गया 16, 16 एक्स स्क्वायर माइनस eight x आ गया, यहाँ पर आ जाएगा प्लस वन इक्वल्स टू हो गया 0। ये 8 हमारा डिवाइड में इक्वल के इस साइड जाएगा तो ये मल्टीप्लाई में हो जाएगा। यहाँ पर बचेगा हमारे पास 16 x square minus eight x plus one. अब देखो यहाँ पर ये मल्टीप्लाई में ना 0 इंटू एट क्या होता है, 0 हो जाएगा, तो यहाँ पर हो गया 0। अब यहाँ पर 1 का मल्टीप्लाई हम लोग एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट के साथ कर देंगे जो कि 16 है। 1 इंटू सिक्सटीन करोगे तो आपको क्या मिलेगा, 16 मिलेगा, ठीक है। 16 को दो नंबर में ब्रेक करो कि जब उन दो नंबर का मल्टीप्लाई करें तो हमें 16 मिल जाए और जब उन्हीं दो नंबर का हम लोग सम करें तो हमें एक्स का कोफिशिएंट मिल जाए। तो यहाँ पर मिल जाएगा 4 इंटू फोर, यहाँ पर हो गया 16। अब इसी का जब सम करेंगे हम लोग तो हमें क्या मिलेगा, 8 मिलेगा, बट हमें तो माइनस एट चाहिए, तो इन दोनों के आगे आप माइनस लगा दो, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, माइनस एट मिल जाएगा और यहाँ पर प्लस का 16 मिल जाएगा, ठीक है। चलो अब यहाँ पर आ जाते हैं, ये हो गया हमारे पास सिक्सटीन एक्स स्क्वायर, यहाँ पर minus four x minus four x plus one equals to हो गया 0। अब यहाँ पर इन दोनों में से देखो क्या कॉमन लिया जा सकता है, इसमें आप 4 कॉमन ले सकते हो और एक्स को कॉमन ले सकते हो। यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास फोर एक्स माइनस वन। अब इसमें से कुछ कॉमन नहीं आ रहा तो 1 को कॉमन ले लो, यहाँ पर आ जाएगा फोर एक्स, यहाँ पर हो जाएगा माइनस वन। अब देखो जब कभी हमारा माइनस वन बाहर, माइनस बाहर होता है ना तो अंदर का जो साइन होता है वो चेंज हो जाता है, प्लस है तो माइनस हो जाएगा, माइनस था तो यहाँ पर प्लस हो जाता, इक्वल्स टू ज़ीरो। अब इन्हें एक ब्रैकेट में कर देते हैं, four x minus one, four x minus one, यहाँ पर हो गया फोर एक्स माइनस वन, यहाँ पर आ जाएगा फोर एक्स माइनस वन। ये दोनों ही सेम है और दोनों ही ज़ीरो के इक्वल हो जाएंगे, इसको ऐसे लिख दो four x minus one equals to zero. यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास एक्स इक्वल्स टू, ये माइनस का इधर जाएगा प्लस का हो जाएगा और ये हमारे पास 4 मल्टीप्लाई में इधर आ जाएगा तो डिवाइड में हो जाएगा। एक्स की वैल्यू हमें मिल जाएगी वन अपॉन फोर। अगर इसको भी ऐसे करके रखोगे तो भी आपको एक्स की वैल्यू क्या मिलेगी, वन अपॉन फोर ही आपको वैल्यू मिलेगी, ठीक है। सेम वैल्यू होती तो एक बार लिख लिया जाता है। अब यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 37 पे आ जाओ, यहाँ पर लिखा है टेन एक्स स्क्वायर। देखो यहाँ लिखा टेन एक्स, सॉरी स्क्वायर नहीं है, ten x minus one upon x equals to three है ना, ये इक्वल के इस साइड आ जाएगा तो माइनस का 3 हो जाएगा और यहाँ पर 0 अपॉन में 1 कर दो, यहाँ भी 1 कर दो और यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास एक्स।
एक्स आ गया, टेन एक्स इंटू एक्स करोगे तो टेन एक्स स्क्वायर आ गया, माइनस यहाँ पर आ जाओगे तो क्या बचेगा, वन बचेगा, यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास three x equals to zero. ये डिवाइड में इधर जाएगा मल्टीप्लाई में हो जाएगा, यहाँ पर हो गया हमारे पास ten x square, ten x square minus one और यहाँ पर हो गया minus three x equals to हो गया हमारे पास ज़ीरो हो गया। अब देखो ध्यान से, यहाँ पर ना पहले अरेंज करके इसको लिखो, यहाँ पर हो गया टेन एक्स स्क्वायर, ये जो थ्री एक्स है ना ये माइनस का, इसको बीच में ले आओ माइनस थ्री एक्स, और ये पीछे आ जाएगा minus one equals to zero हो गया। अब देखो ये टेन एक्स स्क्वायर टेन है, टेन का मल्टीप्लाई माइनस वन में करो, minus one into ten equals to क्या आ गया, माइनस का टेन आ गया, आ गया। अब हमें इस टेन को दो नंबर ब्रेक करना है कि जब उन दो नंबर का मल्टीप्लाई करे तो हमें टेन मिल जाए, वो भी माइनस का टेन मिले, और जब इन्हीं दो नंबर का जब हम लोग सम करें तो हमें मिल जाए एक्स का कोफिशिएंट जो कि थ्री है। यहाँ पर हो गया हमारे पास माइनस का थ्री, माइनस थ्री है ना यहाँ पर, तो माइनस थ्री हमें चाहिए, तो हमें ये दो नंबर मिल गए। अब इन्हीं दो नंबर को यहाँ पर लिख देते हैं, यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास ten x square minus five x plus two x और ये माइनस वन है, यहाँ पर लिखो इक्वल्स टू हो गया हमारे पास ज़ीरो। इन दोनों में से हम लोग कुछ कॉमन ले सकते हैं, हाँ फाइव और एक्स को कॉमन ले सकते हैं, यहाँ पर बचेगा एक्स माइनस वन। अब इसमें से हम लोग क्या कॉमन ले सकते हैं, सॉरी यहाँ बचेगा टू एक्स माइनस वन, इसमें से हम लोग कुछ कॉमन नहीं ले पा रहे तो वन को कॉमन लेंगे, तो यहाँ पर आ जाएगा two x minus one equals to हो गया हमारे पास ज़ीरो। अब यहाँ पर टू एक्स माइनस वन एक ब्रैकेट में हो जाएगा, टू एक्स माइनस वन एक ब्रैकेट में, और यहाँ पर फाइव एक्स प्लस वन दूसरे ब्रैकेट में। अब ये दोनों ही हमारे ज़ीरो के इक्वल है, तो इन्हें ऐसे लिख सकते हैं two x minus one equals to zero, यहाँ पर five x plus one equals to हमने कर दिया ज़ीरो के। ये माइनस का इधर आ जाएगा प्लस का टू मल्टीप्लाई में इधर आ जाएगा डिवाइड में, तो x equals to one by two, ये प्लस का इधर आ जाएगा माइनस का फाइव मल्टीप्लाई में इधर आ जाएगा डिवाइड में, तो एक्स इक्वल्स टू आ जाएगा हमारे पास माइनस वन बाई फाइव। और यही हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन का हमारा आंसर। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी एट पे। देखो क्वेश्चन जो थर्टी एट है उसको देख लो, यहाँ पर क्वेश्चन थर्टी एट को देखोगे तो यहाँ लिखेगा टू बाई एक्स स्क्वायर और यहाँ पर है माइनस फाइव अपॉन एक्स, ये हो गया plus two equals to zero. अब यहाँ पर हमने क्या बताया था कि भैया आपके पास डिवाइड में कोई भी वैल्यू नहीं होनी चाहिए, हमें डिवाइड से हटाना है। तो यहाँ पर हमारे पास क्या आ जाएगा, एक्स स्क्वायर आ जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा टू माइनस फाइव एक्स और यहाँ पर हो जाएगा प्लस टू एक्स स्क्वायर हो जाएगा इक्वल्स टू ज़ीरो।
अब यहाँ पर देखो एक्स स्क्वायर डिवाइड में इधर जाएगा मल्टीप्लाई में, यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास two minus five x plus two x square equals to हो गया ज़ीरो। अब इसको हम लोग अरेंज करके लिख देंगे तो यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास two x square, x square को आगे माइनस फाइव एक्स को पीछे और टू को सबसे पीछे कर दो, यहाँ पर प्लस का टू इक्वल्स टू ज़ीरो। अब इसको देखो टू टू ज़ा क्या हो गया, फोर हो गया, यहाँ पर लिख दिया फोर, ठीक है। अब हमें फोर में फोर को ऐसे दो नंबर ब्रेक करना है कि जब उन दो नंबर का मल्टीप्लाई करें तो हमें फोर मिल जाए, बट जब उन्हीं दो नंबर का हम लोग सम करें तो हमें क्या मिल जाए, माइनस का फाइव मिल जाए। तो हमें पता minus four into minus one करेंगे तो हमें फोर मिलेगा, मिल गया फोर। अब इन्हीं का हम लोग सम कर देते हैं तो हमें यहाँ पर माइनस का फाइव मिल जाएगा, मिल गया माइनस फाइव। अब यही दो नंबर यहाँ लिख दो, यहाँ पर हो गया two x square minus okay four x और यहाँ पर हो जाएगा minus x plus two equals to zero. देखो ये माइनस का फोर है, माइनस फोर एक्स लिख दिया, यहाँ पर माइनस का वन है, माइनस वन एक्स को ऐसे नहीं लिखते हम लोग, सीधे माइनस एक्स लिख देते हैं। जब भी वन होता है ना वेरिएबल में, कोफिशिएंट में, तो इसको हटा के सीधे एक्स लिख देते हैं। इतनी बात क्लियर हो गई। चलो अब इसमें से हम लोग कॉमन ले लेते हैं, कॉमन आ जाएगा हमारे पास टू और एक्स, यहाँ पर आ जाएगा एक्स माइनस टू, यहाँ पर आ गया, और इसमें से हम लोग कॉमन लेंगे माइनस वन को, तो यहाँ पर आ जाएगा x minus two equals to zero हो गया। अब देखो यहाँ पर x माइनस टू एक ब्रैकेट में और ये ज़ीरो के इक्वल हो जाएगा। अभी रुक जाओ, देख लो टू एक्स माइनस वन ये हो गया इक्वल्स टू ज़ीरो। देखो इन दोनों में से ये दोनों सेम है तो इसको कॉमन लिया तो एक्स माइनस टू हो गया, बचा क्या two x minus one, two x minus one दूसरे ब्रैकेट में। अब ये दोनों ही हमारे क्या है, ज़ीरो के इक्वल है, इन्हें ऐसे लिख सकते हैं x minus two equals to zero और यहाँ पर लिखा two x minus one equals to zero. यहाँ पर माइनस का इक्वल के इस साइड जाएगा, ये प्लस का हो जाएगा, यहाँ पर ये माइनस का इक्वल के इस साइड जाएगा प्लस का, टू मल्टीप्लाई में इधर आ जाएगा डिवाइड में, तो हमें x की वैल्यू क्या मिल गई वन बाई टू और यहाँ पर x की वैल्यू क्या मिल गई टू मिल गई, और यही हो गया क्वेश्चन नंबर थर्टी एट का हमारा आंसर। अब आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन पर। क्वेश्चन थर्टी नाइन में अभी तक जितने भी क्वेश्चन हम लोगों ने किए ना, अब उससे अलग क्वेश्चन मिलने वाले और अच्छे भी क्वेश्चन आने वाले, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अब शुरू हो रहे हैं आपके। देखो यहाँ लिखा है two x square plus a x minus a square equals to zero है, है ना। यहाँ पर एक्स स्क्वायर होता था, यहाँ पर एक्स होता था, यहाँ पर कोई भी एक हमारे पास कांस्टेंट टर्म होता था, बट यहाँ पर इस समय हम देख पा रहे हैं यहाँ पर लिखा हुआ है ए स्क्वायर है। अब इस तरीके के क्वेश्चन को कैसे सॉल्व किया जाता है उसको ध्यान से समझ लेना, क्योंकि अलग तरीका है इसका सॉल्व करने का। देखो यहाँ पर हमारे पास क्या है, टू एक्स स्क्वायर है, टू एक्स स्क्वायर लिखा। अब यहाँ पर ए एक्स है ना, ए एक्स को हम लोग कैसे लिख सकते हैं, अगर हम यहाँ पर इसको लिख दें टू ए एक्स, यहाँ पर लिख दें टू ए एक्स माइनस ये ए एक्स माइनस हम लिख दें यहाँ पर ए एक्स, तो क्या आएगा रिजल्ट, ए एक्स हमें मिलेगा, मिलेगा ना। और ऐसे लिखने से हो क्या रहा है, ऐसे लिखने से देखो यहाँ पर लिख देते फिर समझ में आएगा। यहाँ लिख देते टू ए एक्स माइनस लिख दिया हमने ए एक्स और यहाँ पर लास्ट में क्या है माइनस ए स्क्वायर। अब इसको ध्यान से देखोगे तो आप इसमें से कुछ ना कुछ कॉमन ले सकते हो और इसमें से भी कुछ ना कुछ कॉमन ले सकते हो, बट अगर सिर्फ इन दोनों को ध्यान से देखोगे तो इसको सॉल्व करने में फिर से हमें क्या मिल जाएगा, ए एक्स मिल जाएगा, वो भी प्लस का ए एक्स मिल जाएगा। तो ये क्वेश्चन कुछ इस तरीके से सॉल्व किए जाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर इसमें से देखो हम लोग कॉमन लेंगे टू को और एक्स को, यहाँ पर आ जाएगा एक्स प्लस ए। इसमें से हम लोग कॉमन ले लेते हैं ए को, तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास एक्स माइनस बाहर है तो अंदर का साइन चेंज हो जाएगा, तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास ए इक्वल्स टू ज़ीरो हो गया। अब x plus a, x plus a इसे एक ब्रैकेट में करो, एक्स प्लस ए, और यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास two x minus a equals to हो गया हमारे पास ज़ीरो के। ये दोनों ही ज़ीरो के इक्वल है, तो इन्हें हम लोग लिख सकते हैं x plus a equals to zero और यहाँ लिख दिया two x minus a equals to zero. अब यहाँ पर ए हमारा प्लस का है, इक्वल के इस साइड जाएगा माइनस का ए हो गया। यहाँ पर हमारे पास ए माइनस का इक्वल के इस साइड जाएगा प्लस का हो जाएगा, टू हमारा मल्टीप्लाई में इधर आ जाएगा डिवाइड में हो जाएगा। तो हमें x की वैल्यू मिल गई है ए अपॉन टू और यहाँ पर x की वैल्यू मिल चुकी है माइनस ए, और यही हो गया क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन का हमारा answer. Question forty four, x square plus four b x minus a square minus b square equals to zero. अब जो ये क्वेश्चन है ना, इस क्वेश्चन के आगे जितने भी क्वेश्चन है forty one, forty two and so on, सारे क्वेश्चन ऐसे ही सॉल्व होने वाले, तो इस क्वेश्चन को ध्यान से समझना। अगर हम लोग बात करें a square minus b square की, a square minus b square, अच्छा बताओ a square minus b square का फॉर्मूला क्या होता है? आप कहोगे ए प्लस बी और ए माइनस बी होता है ना। अब इसकी जगह में अगर ये हम पुट कर दे तो कोई दिक्कत तो होगी नहीं, क्योंकि ये इसी का तो फॉर्मूला होता है, तो कोई दिक्कत नहीं है, तो इसे पुट करो। यहाँ पर हो गया फोर एक्स स्क्वायर और यहाँ पर है हमारे पास four b x, four b x को हम ऐसे लिख दे टू टू बी और यहाँ कर दिया एक्स, तो कोई दिक्कत है। अब आप कहोगे कि भैया ये ऐसे ही क्यों किया, ऐसे क्यों नहीं रहने दिया, अभी आगे आपको बताएंगे। देखो इन क्वेश्चन की जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे ना उतना ही जल्दी आप ये सॉल्व कर पाओगे। और इन क्वेश्चन में होता क्या है कि आपको एक स्टेप आगे सोचना पड़ता है, तो ये ना अभी आगे आपको समझ में आएगा, देखते जाओ। यहाँ पर इसकी जगह पे हम ये लिखेंगे, ये हो गया ए प्लस बी और यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास ए माइनस बी, ठीक है, इक्वल्स टू ज़ीरो। अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसको लेना पड़ेगा। अब इससे तीन कंडीशन आती है, तीन कंडीशन में से कोई ना कोई एक कंडीशन होगी जो कि यहाँ पर हमें टू बी ला देगी। हमें क्या करना है, फिर से समझो, हमें इसको सॉल्व करना है और इसको सॉल्व करके टू बी लाना है। अब ये कैसे लाया जाता है, ये तीन कंडीशन की हेल्प से लाया जाता है। पहली कंडीशन में चेक करते हैं, पहली कंडीशन में हम लोग इन दोनों को प्लस करेंगे, ए प्लस बी और इसको प्लस करेंगे ए माइनस बी को, ए माइनस बी को, माइनस माइनस बी से प्लस बी कैंसिल हो गया, क्या आ गया हमारे पास टू ए आ गया। हमें क्या मिल गया, टू ए मिल गया।
यहाँ पर तो टू बी है, यहाँ पर टू ए है, तो ये गलत होगी कंडीशन। अब क्या करेंगे, अब हम लोग इन दोनों को माइनस करके चेक करेंगे। यहाँ पर a plus B minus A minus B हो गया, इक्वल्स टू हमने कर दिया ज़ीरो के। अब यहाँ पर ब्रैकेट खुलेगा तो यहाँ पर हो जाएगा ए प्लस बी, ब्रैकेट खुलेगा माइनस के अंदर मल्टीप्लाई, माइनस माइनस हो गया प्लस, इक्वल्स टू हो गया ज़ीरो। यहाँ पर ए से ए कैंसिल हो गया, बी और बी हो गया हमारे पास टू बी, यहाँ पर लिख देते हैं टू बी। देखो यहाँ पर टू बी आ रहा है और यहाँ पर भी टू बी है, तो इसका मतलब क्या हो रहा है, इस टू बी की जगह पे हम लोग ये पुट कर सकते हैं या फिर हम लोग ये पुट कर सकते हैं, क्योंकि इसको ही सॉल्व करने में हमें टू बी मिला है। तो यहाँ पर हम लोग अब ये पुट करने जा रहे हैं, ठीक है। चलो यहाँ पर आ गया हमारे पास four x, four x square plus यहाँ पर हो गया टू, और यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास ए, ए प्लस बी, ये आ गया, माइनस यहाँ पर हो गया ए माइनस बी हो गया, और फिर यहाँ पर आ जाएगा एक्स, ये एक्स है ना, ये यहाँ लिख दिया, माइनस यहाँ पर हो गया ए प्लस बी, यहाँ पर A minus B equals to हो गया हमारे पास ज़ीरो के। अब देखो टू का अंदर मल्टीप्लाई और एक्स का अंदर मल्टीप्लाई, यहाँ पर आ गया four x square plus two, यहाँ पर हो गया ए प्लस बी और यहाँ पर एक्स का यहाँ पर, अब यहाँ पर आ जाएगा माइनस, अब टू का इसमें मल्टीप्लाई करोगे टू, यहाँ पर हो गया ए माइनस बी, यहाँ पर आ गया एक्स, यहाँ पर हो गया ए प्लस बी और यहाँ पर ए माइनस बी और इक्वल्स टू हो गया हमारे पास ज़ीरो, ये आ गया। अब इसको ध्यान से देखो, इसमें से हम लोग क्या कुछ कॉमन ले सकते हैं, इसमें से और इसमें से हम लोग कुछ कॉमन ले सकते हैं, इसी को हमें ध्यान से देखना। देखो इस क्वेश्चन में ज़्यादा कुछ नहीं था, बस ये वाली ही लाइन थोड़ी सी आपको प्रॉब्लम दे रही होगी क्योंकि ये नया स्टेप यहाँ पर जुड़ गया। इसकी आप प्रैक्टिस करोगे ना तो आपको ये ईजी लगेगा, हलवा लगेगा आपको ये सारे क्वेश्चन। देखो अब इसमें से हम लोग कॉमन क्या ले सकते हैं, यहाँ पर हम देख पा रहे हैं फोर एक्स स्क्वायर है, यहाँ पर टू ए बी एक्स है। हम सिर्फ यहाँ पर टू और एक्स को कॉमन लेंगे तो अंदर बचेगा हमारे पास टू एक्स प्लस यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास ए प्लस बी, ये आ जाएगा, ठीक है। अब इसमें से हम लोग क्या कॉमन ले सकते हैं, यहाँ पर ए माइनस बी दिख रहा है और यहाँ पर भी हमें ए माइनस बी दिख रहा है, तो ए माइनस बी को हमने कॉमन ले लिया, ए माइनस बी हमने कॉमन ले लिया। अंदर क्या बचेगा हमारे पास टू एक्स, अब देखो माइनस अंदर है, बाहर है सॉरी, तो अंदर का जो साइन होगा वो चेंज हो जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा ए प्लस बी आ जाएगा और यहाँ पर हो जाएगा इक्वल्स टू ज़ीरो, ये दोनों हमारे ज़ीरो के इक्वल है। अब देखो यहाँ पर two x plus A plus B, two x plus A plus B है ना, ये दोनों एक ब्रैकेट में आ जाएगा, मतलब कि कॉमन आ जाएगा। यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास two x plus A plus यहाँ पर हो गया हमारे पास बी हो गया, ये चीज़ क्लियर हो गई। यहाँ पर बच क्या रहा है टू एक्स और यहाँ पर ए माइनस बी, यहाँ पर हो गया हमारे पास two x minus A minus B हो गया, ये भी क्लियर हो गई, इक्वल्स टू ज़ीरो। अब ये दोनों हमारे क्या हो जाएंगे, ज़ीरो के इक्वल हो जाएंगे।
तो यहाँ लिखा टू एक्स प्लस यहाँ पर हो गया हमारे पास a plus b equals to zero comma यहाँ पर हो गया two x minus a minus b equals to हो गया हमारे पास ज़ीरो के। यहाँ पर टू एक्स लिखा, यहाँ पर इक्वल्स टू हो गया, ये हमारा क्या है देखो, ये प्लस का इक्वल के इस साइड आ जाएगा तो माइनस का हो जाएगा ए, ये हो गया प्लस बी हो गया, ठीक है। यहाँ पर टू हमारे पास मल्टीप्लाई में इक्वल के इस साइड हो जाएगा तो किसमें आ जाएगा, डिवाइड में, ए प्लस बी और डिवाइड में हो गया हमारे पास टू हो गया। इतनी बात क्लियर हो गई। अब ये माइनस का इक्वल के इस साइड जाएगा तो प्लस का a minus b, two multiply में इधर आ जाएगा डिवाइड में, तो ये हो गया x equals to a minus b by two, यहाँ पर x equals to minus a plus b by two. यही हमें सॉल्व करना था और यही हो गया क्वेश्चन नंबर फोर्टी का हमारा सोल्यूशन। आई होप आपको यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर्टी समझ में आ गया। अब आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में। अब क्वेश्चन 41 में आ जाओ। ये जो क्वेश्चन 41 है ना, ये वैसे ही सॉल्व होगा जैसे हम लोगों ने क्वेश्चन 40 को किया। अब सबसे पहले इसको ध्यान से देखो, यहाँ लिखा है a power four minus b power four, इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं ए स्क्वायर का होल स्क्वायर माइनस यहाँ कर दिया बी स्क्वायर का होल स्क्वायर, ऐसे लिख देंगे, कोई दिक्कत है नहीं ना। अब इसको फॉर्मूले में बनाओ, a square minus b square का फॉर्मूला क्या होगा, a plus b, a square plus b square हो जाएगा और यहाँ पर हो जाएगा a square minus b square हो जाएगा। ये हो जाएगा इसका फॉर्मूला। इतनी बात क्लियर हो गई। अब हमें करना क्या है, अब इसकी जगह में हमें ये वैल्यू पुट कर देनी है। तो आ जाओ सोल्यूशन पे, यहाँ पर लिखेंगे हम लोग four x square, four x square minus four a square x है ना, इसको हम लोग लिख सकते हैं टू, यहाँ पर हो जाएगा टू ए स्क्वायर और यहाँ पर आ गया हमारे पास एक्स। बताओ कोई दिक्कत है, टू टू ज़ा four, a square into x आ जाएगा, बिल्कुल वही आ जाएगा, बस इसे ब्रेक करके लिख दिया। यहाँ पर प्लस है, प्लस लिख दिया, इसकी जगह में हमने ये पुट कर दिया जो कि हो गया हमारे पास a square plus b square, यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास a square minus b square, ये लिख दिया, इक्वल्स टू हो गया हमारे पास जीरो। इतनी बात क्लियर हो गई। अब हमें ना इस पे ध्यान देना है, यहाँ पर a square plus b square है, a square minus b square, हमें चेक करना है कि किस कंडीशन से हमें यहाँ पर टू ए स्क्वायर मिलेगा, मतलब कि इन दोनों को प्लस करने में मिलेगा या माइनस करने में। चेक करो, ए स्क्वायर प्लस हमने कर दिया बी स्क्वायर, अब इन दोनों को हम प्लस कर रहे हैं तो यहाँ पर हो जाएगा a square minus b square, ये बी स्क्वायर से बी स्क्वायर कैंसिल, यहाँ पर हो गया टू ए स्क्वायर आ गया, क्या आ गया, टू ए स्क्वायर आ गया, और यहाँ पर टू ए स्क्वायर था, तो इसका मतलब क्या हो रहा है, इसकी जगह में हम ये पुट कर सकते हैं, कर सकते हैं ना, तो यहाँ पर कर दो, ये हो जाएगा हमारे पास four x square minus two, और यहाँ पर आ गया हमारे पास ए स्क्वायर, यहाँ पर लिख देते हैं ए स्क्वायर यहाँ पर हो गया प्लस बी स्क्वायर और यहाँ पर हो गया प्लस ए स्क्वायर माइनस ये हो गया बी स्क्वायर, ये आ गया, ठीक है। यहाँ पर कर दिया हमने x प्लस ये हो गया a square plus b square, यहाँ पर हो गया a square minus b square equals to हो गया ज़ीरो के। अब देखो ये टू अंदर मल्टीप्लाई कर दो और इस x का भी अंदर मल्टीप्लाई कर दो, यहाँ पर आ जाएगा फोर एक्स स्क्वायर, यहाँ पर हो गया हमारे पास माइनस टू, ये हो गया a square plus b square और यहाँ पर हो गया हमारे पास x, फिर टू का इसमें मल्टीप्लाई करोगे तो two a square minus b square, यहाँ पर हो गया x प्लस यहाँ पर हो गया हमारे पास ए स्क्वायर प्लस ये बी स्क्वायर, फिर यहाँ पर a square minus b square equals to हो गया ज़ीरो के। देखो अब हमें करना क्या है ना, इसमें से हमें कुछ ना कुछ कॉमन लेना है और इसमें से भी हमें कॉमन लेना है। अब देखो क्या कॉमन आ रहा है, यहाँ पर आप देख पा रहे हो टू लिखा है और यहाँ पर x है, तो टू एक्स हम लोग कॉमन ले सकते हैं। यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास टू एक्स माइनस यहाँ पर बचेगा a square plus b square, ये बचेगा। इतनी बात क्लियर हो गई। अब देखो यहाँ पर बीच पे प्लस है, प्लस लिखा। अब इसमें से a square minus b square और a square minus b square दोनों जगह है, तो a square minus b square को हम लोग कॉमन ले लेंगे। A square minus b square को हमने कॉमन लिया, यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास टू एक्स प्लस, देखो ये टू है और ये एक्स है, यहाँ पर आ जाएगा प्लस, यहाँ पर a square plus b square बचेगा, तो यहाँ पर हो गया ए स्क्वायर प्लस यहाँ कर दिया हमने बी स्क्वायर। क्लियर हो गई इतनी बात। इक्वल्स टू हमने कर दिया यहाँ पर। इसमें ना एक छोटी सी मिस्टेक ये हो गई कि माइनस टू का जब इसमें हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर माइनस टू आएगा, ठीक है। देखो प्लस माइनस क्या बन जाएगा, माइनस आ जाएगा, यहाँ पर माइनस आएगा और फिर यहाँ पर भी हमारा क्या बन जाएगा, माइनस। ये हमने कॉमन लिया तो क्या हो गया हमारे पास, यहाँ पर आ जाएगा हमारा माइनस आ जाएगा, ठीक है, ये हो गया माइनस। अब यहाँ पर ये माइनस है तो अंदर का साइन चेंज होके ये भी हमारा माइनस हो जाएगा। अब ये देखो ये दोनों सेम हो चुके हैं तो उन्हें हम लोग कॉमन ले लेंगे, तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास two x minus a square plus यहाँ पर हो गया हमारे पास बी स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ पर हमारे पास है टू एक्स, यहाँ पर हो गया माइनस ए स्क्वायर माइनस हो गया हमारे पास बी स्क्वायर और यहाँ पर इक्वल्स टू हमने कर दिया ज़ीरो, ये दोनों ही ज़ीरो के इक्वल हो गए। तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे टू एक्स माइनस ये हो गया हमारे पास ए स्क्वायर प्लस ये हो गया हमारा b square equals to zero के, और यहाँ पर हो गया हमारे पास two x minus a square minus हो गया हमारे पास बी स्क्वायर इक्वल्स टू ये भी हो गया हमारा ज़ीरो के इक्वल। अब हमें करना क्या है, सिंपल है, ये जो माइनस का है इक्वल के इस साइड भेज देंगे ये प्लस का हो जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा a square plus b square, ये टू मल्टीप्लाई में इधर आ जाएगा तो ये हो जाएगा हमारे पास डिवाइड में। अब इधर भी आ जाओ, ये हमारा माइनस का है, इक्वल के इस साइड भेज देंगे तो ये भी हमारा क्या हो जाएगा, प्लस का हो जाएगा। तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ पर टू मल्टीप्लाई में इधर आ जाएगा तो ये डिवाइड में हो जाएगा, तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर 41 का हमारा आंसर, है ना। कितना सिंपल और इजी क्वेश्चन। अब इन क्वेश्चन के ना आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा, दो दो चार चार बार एक क्वेश्चन को लगाओगे तब आपको ये अच्छे से और समझ में आएंगे। अब आते हैं हम लोग नेक्स्ट। अब क्वेश्चन 42 में आ जाओ, यहाँ लिखा है x square plus five x minus a square plus a minus six equals to zero है, ठीक है। अब इस क्वेश्चन को ना सॉल्व करने का हमारा जो तरीका रहेगा वो अलग रहेगा, क्योंकि यहाँ पर आप देख पा रहे हो a square plus a minus six है। इसको एक साथ नहीं सॉल्व करेंगे, पहले इसे सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ पर हो गया ए स्क्वायर प्लस ए, यहाँ पर अब देखो हमें करना क्या है, यहाँ पर जो माइनस सिक्स है ना, इस माइनस सिक्स का हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट के साथ। यहाँ कुछ नहीं, इसका मतलब वन, तो यहाँ पर आ जाएगा माइनस सिक्स। माइनस सिक्स को ऐसे दो नंबर में ब्रेक करो कि जब उन दो नंबर का मल्टीप्लाई करें तो हमें माइनस सिक्स मिले। तो माइनस सिक्स मिलने के लिए हम लोग यहाँ पर माइनस लगा देते हैं और इन्हीं दो नंबर का अगर हम लोग सम करेंगे हमें एक्स एक्स का ए का कोफिशिएंट मिल जाएगा। यहाँ कुछ नहीं, इसका मतलब वन है। यहाँ पर आ जाएगा three plus minus two equals to हमें मिल गया वन, मिल गया। अब यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास ए स्क्वायर, यहाँ पर हो जाएगा प्लस थ्री ए, यहाँ पर हो जाएगा माइनस टू ए, ये हो गया माइनस सिक्स, ठीक है। इन दोनों में से हम लोग ए को कॉमन ले लेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा ए प्लस हमें क्या मिल गया, थ्री मिल गया। इसमें से माइनस टू को कॉमन लेंगे तो यहाँ पर मिल जाएगा ए प्लस थ्री मिल जाएगा। अब देख पा रहे हो a plus three, a plus three एक ब्रैकेट में है तो यहाँ पर ए प्लस थ्री को एक ब्रैकेट में कर दिया और यहाँ पर आप देख पा रहे हो ए माइनस टू दूसरे ब्रैकेट में आ जाएगा। बस इसको यहीं पर छोड़ दो। अब हमने क्या देखा कि जब हमने इसको सॉल्व किया तो हमें ये मिल गया, तो हम लोग क्या करेंगे, इसकी जगह पे ये वैल्यू को पुट कर देंगे। अब यहाँ पर आ जाओ, यहाँ पर हो गया हमारे पास एक्स स्क्वायर प्लस यहाँ पर हो गया five x minus a plus three और यहाँ पर हो गया ए माइनस टू हो गया, इक्वल्स टू हमने कर दिया जीरो। अब ये क्वेश्चन वैसे ही हो गया ना जैसे हम लोगों ने क्वेश्चन फोर्टी को किया था, फोर्टी वन को किया था। अब इसको ध्यान से देखो और सोचो इसमें हम लोग ऐसा क्या कर दें ताकि हमें यहाँ पर फाइव मिल जाए, ठीक है। एक्स को भूल जाओ, सिर्फ फाइव को ध्यान दो, फाइव मिल जाए। तो देखो पहले इन दोनों को हम लोग प्लस करके देखेंगे, फिर माइनस करके देखेंगे, फिर देखते हैं कौन सी कंडीशन हमारी लगेगी। यहाँ पर यहाँ पर है ए प्लस थ्री, यहाँ कर दिया प्लस ए माइनस टू। इसको सॉल्व करोगे तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास ए टू ए, यहाँ पर प्लस वन मिल जाएगा। हमें ये तो चाहिए नहीं, हमें तो फाइव लाना है, तो हम लोग अब माइनस करके देखेंगे ए प्लस थ्री और यहाँ पर हो जाएगा माइनस ए माइनस टू। अब देखो ब्रैकेट खुलेगा तो ए माइनस का हो जाएगा, ये प्लस का, ये कैंसिल, ये माइनस माइनस प्लस फाइव और टू क्या बन जाएगा, फाइव बच जाएगा, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हो रहा है, इस फाइव की जगह पे हम लोग ये वैल्यू को पुट कर सकते हैं, कर सकते हैं तो कर दो फिर। यहाँ पर हो गया एक्स स्क्वायर, ये देखो ये फाइव दिख रहा है, ये फाइव हमें कैसे मिला, जब इन दोनों को हम लोगों ने क्या कर दिया, सब्ट्रैक्ट कर दिया, तो इसकी जगह पे, इस फाइव की जगह पे हम ये पुट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम लोग करेंगे ए प्लस थ्री और यहाँ पर आ गया हमारे पास माइनस ए माइनस टू, ठीक है। यहाँ पर है माइनस ए प्लस थ्री, यहाँ कर दिया ए प्लस थ्री और यहाँ पर हो गया ए माइनस टू। देखो अगर आपको ये वीडियो समझ में आ रही तो कमेंट करके ज़रूर बताना, अगर नहीं समझ में आ रही ना तो आप पहले इसे दो तीन बार वीडियो को देखो, क्वेश्चन को देखो, फिर खुद से करो, फिर देखो, फिर खुद से करो, फिर जब दो तीन बार आप ऐसा करोगे तो आपको कर आने लगेगा, क्योंकि ये जो क्वेश्चन है ना ये अलग तरीके के क्वेश्चन है, तो हो सकता है पहली दूसरी बार में ना आए, ठीक है। तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं कि अगर पहली बार में नहीं आ रहे तो आप परेशान हो जाओ, कोई बड़ी बात नहीं, सबके साथ ही होता है। अब देखो यहाँ पर हमने फाइव की जगह पे ये तो रख दिया, बट ये x रह गया था लिखना, तो x को हम लोग यहाँ पर लिख देते हैं, ये हो गया हमारा x, ठीक है। अब यहाँ पर x का हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास a प्लस थ्री इंटू हो गया हमारे पास x minus a minus two into हो गया यहाँ भी x minus a plus three a plus यहाँ पर हो गया हमारे पास थ्री और यहाँ पर आ गया a minus two equals to कर दिया हमने ज़ीरो के। अब देखो यहाँ पर है हमारे पास एक्स स्क्वायर, ओके, चलो इसको छोड़ दो। अब अब यहाँ पर देखो हम लोग इसमें से कुछ ना कुछ कॉमन ले सकते हैं और इसमें से भी हम लोग कॉमन ले सकते हैं। इसमें हमें दिख रहा है सिर्फ x कॉमन, तो यहाँ पर आ जाएगा x plus a plus three, a plus यहाँ पर हो गया हमारे पास थ्री, ये हमने कॉमन ले लिया, ठीक है। अब इसमें से हम लोग क्या कॉमन ले सकते हैं, ए माइनस टू को, ए माइनस टू को हमने कॉमन ले लिया। यहाँ पर आ गया हमारे पास x माइनस, देखो जब हमने कॉमन लिया माइनस को, अंदर जो साइन होगा ना वो चेंज हो जाएगा, माइनस की जगह प्लस बन जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा ए प्लस थ्री हो जाएगा और इक्वल्स टू हो जाएगा हमारे पास जीरो के। ये क्लियर हो गया। अब देखो यहाँ पर x plus a plus three, x plus a plus three है, इसे एक ब्रैकेट में कर देते हैं, x प्लस यहाँ पर हो गया a प्लस ये हो गया हमारे पास थ्री। अब देखो दूसरे ब्रैकेट में आ जाएगा हमारे पास x minus a minus two हो जाएगा, इक्वल्स टू हो गया ज़ीरो के। ये दोनों ज़ीरो के इक्वल है तो इन्हें ऐसे लिख सकते हैं x प्लस ए प्लस यहाँ कर दिया थ्री इक्वल्स टू हो गया हमारे पास ज़ीरो, यहाँ कर दिया x माइनस यहाँ पर a minus two equals to zero. अब देखो यहाँ पर ना ये प्लस का इक्वल के इस साइड जाएगा तो माइनस का हो जाएगा a, ये हो गया प्लस, ये हो गया हमारे पास थ्री, ठीक है। x की वैल्यू क्या मिल गई, माइनस ए प्लस थ्री मिल गई। और ऐसे इधर आ जाओ, ये माइनस का है, इक्वल के इस साइड जाएगा तो प्लस का ए माइनस टू मिल गया। बस हमें यही सॉल्व करके दिखाना था और यही हो गया क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू का हमारा आंसर। आई होप आज के सारे क्वेश्चन समझ में आ रहे हैं, अच्छे क्वेश्चन है, ध्यान से करना, कहीं कोई डाउट है पूछ लेना। अब आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 43 पर। अब क्वेश्चन 43 में आ जाओ, यहाँ लिखा है x square minus two a x minus four b square minus a square. सबसे पहले इसको देखो, यहाँ पर फोर बी स्क्वायर है ना, इसको हम लोग लिख सकते हैं टू बी और यहाँ कर दिया हमने होल स्क्वायर, कोई दिक्कत है, माइनस यहाँ पर हो गया ए स्क्वायर। अब देखो यहाँ पर आपको दिख रहा है a square minus b square वाला फॉर्मूला, तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे ए प्लस बी मतलब टू बी प्लस ए ये लिखेंगे और फिर लिखेंगे टू बी माइनस ए, ये लिख देंगे। इतनी बात क्लियर है। तो इसकी जगह पे हम लोग ये पुट कर सकते हैं, बिल्कुल। तो यहाँ पर आ जाओ, यहाँ लिखेंगे एक्स स्क्वायर और यहाँ पर हो गया माइनस टू ए एक्स और यहाँ पर हो गया minus two b plus a, ये हो गया, और यहाँ पर हो गया हमारे पास टू बी माइनस ए हो गया। इतनी बात क्लियर। और इन दोनों को हम लोग लिख देंगे ज़ीरो के इक्वल। Got it. अब देखो, अब यहाँ पर ना हमें इसको सॉल्व करके कैसे भी करके टू ए लाना है, तो इसको प्लस करके भी देखेंगे, माइनस करके भी देखेंगे। तो देखो यहाँ पर हो गया टू बी प्लस ए, हम लोग माइनस करके पहले देखते हैं। यहाँ पर हो गया माइनस, यहाँ पर हो गया two b minus a equals to हो गया हमारे पास ज़ीरो के। यहाँ पर हो गया two b plus a minus के अंदर multiply minus two b minus minus हो गया प्लस ए इक्वल्स टू हो गया हमारे पास ज़ीरो के। ये इससे कैंसिल हो गया, ए प्लस ए क्या आ गया हमें मिल गया टू ए मिल गया। टू ए हमें यहाँ पर मिल गया ना। देखो हमें टू ए चाहिए था, टू ए मिल गया कब, जब हमने इन दोनों को माइनस कराया। तो इसका मतलब क्या हो रहा है कि टू ए की जगह पे हम लोग ये वैल्यू पुट कर सकते हैं। तो यहाँ पर पुट कर दो, ये हो गया एक्स स्क्वायर माइनस यहाँ पर हो गया टू बी प्लस ए, ये हो गया, और यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास minus two b minus a हो गया। इसकी जगह पे हमने ये पुट किया और फिर हमने यहाँ पर लिख दिया एक्स, ये वाला एक्स माइनस, अब ये पूरा यहीं पे लिख दो, ये हो गया हमारे पास टू बी प्लस ए और यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास two b minus a equals to हो गया हमारे पास ज़ीरो के। अब देखो, अब हमें करना क्या है, यहाँ पर सबसे पहले x के अंदर मल्टीप्लाई करो। यहाँ पर हो गया एक्स स्क्वायर माइनस ये हो गया टू बी प्लस ए और यहाँ पर हो गया हमारे पास x माइनस ये हो गया हमारे पास टू बी माइनस ए और यहाँ पर भी हो गया हमारे पास x माइनस यहाँ पर हो गया टू बी प्लस ए, ये ब्रैकेट क्लोज, यहाँ पर हो गया हमारे पास two b minus a equals to हो गया हमारे पास ज़ीरो के। गॉट इट. इतनी बात। अब हम लोग इसमें से कुछ कॉमन ले सकते हैं। देखो इसमें से कुछ कॉमन लेंगे और इस पूरे में से कुछ कॉमन लेंगे। यहाँ पर हमें कॉमन सिर्फ x दिख रहा है तो हमने x कॉमन ले लिया। यहाँ पर आ गया x माइनस ब्रैकेट में टू बी प्लस ए आ गया, ये आ गया हमारे पास, ठीक है। ये चीज़ हमने कर दी। अब यहाँ पर हम लोग कॉमन लेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास two b, two b minus a common आ जाएगा, क्योंकि टू बी माइनस ए इधर भी है, टू बी माइनस ए इधर भी है, तो यहाँ पर कॉमन हमने ले लिया। तो यहाँ पर आ जाएगा x minus two b plus a, ये आ गया, इक्वल्स टू हमने कर दिया ज़ीरो के, ये ज़ीरो के इक्वल हो गया। अब देखो x minus two b plus a, x minus two b plus a है ना, इसे एक ब्रैकेट में कर देते हैं, मतलब कि कॉमन ले लेंगे। तो यहाँ पर आ जाएगा x minus टू बी प्लस ए, ये हो गया। और फिर यहाँ पर देखो x और ये एक ब्रैकेट में आ जाएगा, यहाँ पर हो गया हमारे पास x minus two b minus a हो गया, ये आ गया। इक्वल्स टू हमने करते हैं ज़ीरो के, ये दोनों ज़ीरो के इक्वल हैं, तो यहाँ पर हो गया x माइनस ये हो गया टू बी प्लस ए हो गया, और यहाँ पर इक्वल्स टू हमने कर दिया ज़ीरो के, यहाँ पर हो गया x माइनस टू बी, यहाँ पर हो गया माइनस ए इक्वल्स टू हो गया ज़ीरो के। अब यहाँ पर ये माइनस का इधर आ जाएगा प्लस का, तो ये हो गया two b plus a, okay. अब यहाँ पर ये माइनस का ये भी इधर आ जाएगा तो ये भी प्लस का हो जाएगा, ये हो गया टू बी, तो ये हो गया माइनस ए। यही हमें सॉल्व करना था और यही हो गया इस क्वेश्चन का हमारा सोल्यूशन। आई होप आपको यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 43 समझ में आ गया। अगर कहीं भी कोई डाउट है कमेंट करके हमें ज़रूर बताना। अब आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 44 पर। Question 44, x square minus two b minus one x plus b square minus b minus twenty. अब क्वेश्चन 44 वैसे ही सॉल्व होगा जैसे हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर 42 को सॉल्व किया था। यहाँ पर आप ध्यान से देखो तो आपको दिखेगा b square minus b minus twenty, इतने पार्ट को हम लोग अलग सॉल्व कर लेते हैं। देखो अगर आप चाहते हो तो इसे पूरा एक साथ सॉल्व कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट ज़्यादा एक साथ सॉल्व करने में कभी-कभी गलतियां हो जाती हैं। तो हम लोग क्या करने वाले हैं, हम लोग पहले इसको सॉल्व कर लेंगे, फिर इसके बाद सॉल्व करने में हमें जो भी वैल्यू मिलेगी वो इस जगह में पुट करके ये पूरा सॉल्व कर लेंगे, और ऐसा करना थोड़ा ईजी रहता है, इसलिए हम ऐसा कर रहे हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे b square minus b minus twenty, ठीक है। अब वही फॉर्मूला यहाँ पर लगेगा, रूल वही लगेगा कि माइनस ट्वेंटी का मल्टीप्लाई बी स्क्वायर के कोफिशिएंट के साथ करो। यहाँ कुछ नहीं, इसका मतलब वन होगा, वन का मल्टीप्लाई माइनस ट्वेंटी में करो कि माइनस ट्वेंटी मिलेगा। माइनस ट्वेंटी को ऐसे दो नंबर में ब्रेक करो कि जब उन दो नंबर का हम लोग मल्टीप्लाई करें तो हमें माइनस का ट्वेंटी मिले। देखो माइनस का ट्वेंटी मिले और सम करने पे हमें क्या मिले, बी का कोफिशिएंट। यहाँ कुछ नहीं, इसका मतलब यहाँ पर वन होगा, वन कौन सा होगा, माइनस का होगा, तो माइनस यहाँ लगा दोगे माइनस ट्वेंटी माइनस फाइव और यहाँ पर इसका सम कर दो तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास माइनस वन, मिल गया आपको। बस यहाँ पर वैल्यू को पुट कर दो, ये हो जाएगा हमारे पास b square minus five x, यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास minus sorry plus four x और ये हो गया minus twenty equals to zero हो गया। अब इसमें से एक सेकंड, यहाँ पर हमने गलत क्या कर दिया, यहाँ पर बी बी चल रहा है ना, तो हमें यहाँ पर बी लेना है ना कि एक्स। ओके, अभी तक हर क्वेश्चन में एक्स था ना, इसलिए यहाँ पर गलती हो गई हमसे। अब यहाँ पर ना हम लोग बी को कॉमन ले सकते हैं, देखो यहाँ भी बी है, यहाँ पर भी बी है, हमने बी को कॉमन लिया तो यहाँ पर आ जाएगा बी माइनस फाइव आ जाएगा। अब इधर यहाँ पर फोर है तो यहाँ पर हमने फोर को कॉमन लिया तो यहाँ पर आ जाएगा बी माइनस फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी इक्वल्स टू हो गया हमारे पास जीरो। अब बी माइनस फाइव एक ब्रैकेट में हो जाएगा, और b प्लस फोर दूसरे ब्रैकेट में हो जाएगा और ये हो जाएगा इक्वल्स टू हमारे पास ज़ीरो के। ये दोनों हमारे ज़ीरो हो गए, इसको ऐसे हटा दो। अच्छा अब देखो b minus five b plus four हमें मिला, तो हम लोग क्या करेंगे, इसकी जगह पे ये पुट कर देंगे। तो देखो यहाँ पर आ जाओ क्वेश्चन में, क्वेश्चन क्या था हमारे पास, एक्स स्क्वायर माइनस ये हो गया टू बी माइनस वन और ब्रैकेट में एक्स प्लस, अब यहाँ पर b square minus b minus twenty ना, इस जगह पे हम लोग ये लिखेंगे, यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास बी माइनस फाइव और यहाँ पर हो गया हमारे पास बी प्लस फोर और इक्वल्स टू ज़ीरो है, इक्वल्स टू ज़ीरो लगा दो। अब ये क्वेश्चन वैसे ही हम लोग सॉल्व करेंगे जैसे हम लोगों ने पिछले क्वेश्चन को किया था। यहाँ पर आप देख पा रहे हो b minus five b plus four है, तो अब हमें क्या करना है, इसको सॉल्व करके यहाँ पर हमें टू बी माइनस वन लाना है। अब हमें देखना पड़ेगा कि ये हमारा प्लस से सॉल्व होगा या फिर माइनस से सॉल्व होगा। यहाँ पर हमने लिख दिया बी माइनस फाइव, ये लिख दिया, यहाँ कर दिया प्लस बी प्लस फोर हमने कर दिया। अब देखो बी प्लस बी क्या हो जाएगा, यहाँ पर टू बी हो गया और ये माइनस फाइव और फोर क्या हो जाएगा, माइनस का वन हो गया, तो हमें मिल गया टू बी माइनस वन मिल गया। तो इसका मतलब क्या हो रहा है कि देखो टू बी माइनस वन हमें कब मिला कि जब हमने बी माइनस फाइव और बी प्लस फोर पुट किया तो हमें ये मिला। तो इसका मतलब हो रहा है कि इसकी जगह पे हम लोग ये वैल्यू को पुट कर सकते हैं। इतनी बात क्लियर हो गई। तो यहाँ पर आ जाओ, ये हो जाएगा हमारे पास एक्स स्क्वायर माइनस, यहाँ पर हो गया बी माइनस फाइव, यहाँ पर हो जाएगा प्लस, ये हो गया बी प्लस फोर और ये हो गया हमारे पास एक्स, यहाँ पर कर दिया एक्स प्लस ये हो गया बी माइनस फाइव और यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास बी प्लस फोर हो गया, इक्वल्स टू हमने कर दिया यहाँ पर ज़ीरो के। इतनी बात क्लियर हो गई। अब ध्यान से देखो कि इन दोनों में से हम लोग कुछ कॉमन ले सकते हैं। देखो अभी यहाँ पर ना ब्रैकेट लगाते हैं पहले, अभी कॉमन नहीं लेंगे, ये ब्रैकेट रहेगा। ब्रैकेट क्या है, एक्स है ना बाहर, तो इसे एक्स को बाहर किया। अब हम लोग एक्स का अंदर मल्टीप्लाई करेंगे और इस माइनस का भी अंदर मल्टीप्लाई करेंगे। यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास एक्स स्क्वायर माइनस, यहाँ पर हो गया बी माइनस फाइव। अब देखो यहाँ पर जब ब्रैकेट खुलेगा ये माइनस और ये प्लस, प्लस माइनस क्या हो जाएगा माइनस, ये हो गया बी प्लस फोर हो गया। अब देखो जब ये ब्रैकेट खुलेगा तो इस x का मल्टीप्लाई इसमें भी होगा, तो यहाँ पर x आ जाएगा, और इस x का मल्टीप्लाई इसमें भी होगा, यहाँ भी x हो जाएगा, और ये हो जाएगा हमारे पास b माइनस फाइव और यहाँ पर हो गया हमारे पास b प्लस फोर हो गया, इक्वल्स टू हो गया हमारे पास ज़ीरो के। अब हम लोग इसमें से इन दोनों में से कुछ कॉमन ले सकते हैं और इन दोनों में से कुछ कॉमन ले सकते हैं। देखो कैसे, यहाँ पर हम लोग x को कॉमन ले लेते हैं, x आ गया बाहर, यहाँ पर आ जाएगा x minus b minus five, ठीक है, इसको ब्रैकेट में लिख देते हैं, ये हो गया, ये हमने कॉमन ले लिया इसमें से। अब इधर देखो यहाँ पर b प्लस फोर है, यहाँ पर भी b प्लस फोर है, तो b प्लस फोर को हम लोग कॉमन लेंगे, यहाँ पर आ जाएगा b ये हो गया प्लस, यहाँ पर हो गया फोर। अब यहाँ पर देखो क्या हो गया, x है, यहाँ पर x रहेगा। अब ये जो प्लस है ये प्लस से माइनस का हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर माइनस हमने बाहर कॉमन ले रखा है। जब भी माइनस हमारा बाहर आएगा तो अंदर का जो साइन होगा वो चेंज हो जाएगा, यहाँ पर माइनस हो जाएगा, यहाँ पर बचेगा b minus five equals to zero हो गया हो गया। देखो x minus b minus five, x minus b minus five है, तो इस पूरे से हमने इसी को कॉमन ले लिया, तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास x माइनस ये हो गया b माइनस फाइव हो गया, ठीक है। और फिर हो गया हमारे पास ये x और ये दूसरे ब्रैकेट में x माइनस ये हो गया b प्लस फोर हो गया, ठीक हो गया, इक्वल्स टू ज़ीरो। ये दोनों ज़ीरो के इक्वल है, अब इनको ज़ीरो के इक्वल लिख दो, तो ये हो जाएगा x माइनस यहाँ पर हो गया b minus five equals to zero, यहाँ पर हो जाएगा x minus b plus four और ये हो गया हमारे पास इक्वल्स टू ज़ीरो के। ये हमारा माइनस का इधर जाएगा, ये प्लस का हो जाएगा b माइनस फाइव, ये हमारा माइनस का ये भी इधर जाएगा तो ये भी प्लस का हो जाएगा, तो x इक्वल्स टू हो जाएगा b प्लस फोर और यही हमें सॉल्व करना था और यही हो गया क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर का हमारा आंसर। आई होप आपको यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर समझ में आ गया है। Now come to the next question, question number forty five. देखो यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव है ये कैसे सॉल्व होने वाला है। यहाँ पर लिखा है x square plus six x minus a square plus two a minus eight है। देखो हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले पिछली क्वेश्चन की तरह इस क्वेश्चन को भी सॉल्व करेंगे, मतलब इतना पार्ट इसका पहले सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ पर सोल्यूशन पे आ जाओ, यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास x square, x square, sorry इसको हटाते हैं, ये लिखेंगे पहले, ये हो जाएगा a square plus two a, यहाँ पर हो गया माइनस एट हो गया, ये हो गया हमारे पास। अब देखो इसको कैसे सॉल्व करोगे, ये माइनस एट है, माइनस एट लिखा, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट कुछ नहीं, इसका मतलब यहाँ पर वन होगा, यहाँ पर हो जाएगा माइनस एट। माइनस एट को ऐसे दो नंबर में ब्रेक करो कि जब उन दो नंबर का हम लोग मल्टीप्लाई करें तो हमें क्या मिल जाए, माइनस एट मिल जाए। और फिर जब उन्हीं दो नंबर का हम लोग सम करेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, एक्स का कोफिशिएंट जो कि, सॉरी ए का कोफिशिएंट जो कि टू है, यहाँ पर क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा। हमें प्लस का टू चाहिए ना, तो हम लोग क्या करेंगे, ये माइनस लगा देंगे इस वाले में, तो हमें प्लस का टू मिलेगा, प्लस टू मिल जाएगा। इतनी बात क्लियर हो गई, समझ में आ गया। देखो अगर माइनस का चाहिए होता तो बड़े वाले नंबर में लगा देते, हमें प्लस का चाहिए इसलिए हम लोग छोटे वाले नंबर में लगाएंगे। यहाँ पर माइनस एट आ जाएगा, यहाँ पर प्लस का टू आ जाएगा। यहाँ लिखेंगे हम लोग ए स्क्वायर, यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास plus four a minus two a और यहाँ पर हो गया हमारे पास माइनस एट। इन दोनों में से हम लोग ए को कॉमन लेंगे, यहाँ पर आ जाएगा ए प्लस फोर। इन दोनों में से हम लोग टू को कॉमन लेंगे, यहाँ पर आ जाएगा ए माइनस हमने कॉमन ले लिया, यहाँ पर हो गया प्लस और यहाँ पर हो गया हमारे पास फोर, ठीक है। A plus four, a plus four एक ब्रैकेट में हो जाएगा और यहाँ पर दूसरे ब्रैकेट में हो जाएगा हमारे पास ए माइनस का टू, यहाँ कर दिया ए, ये हो गया माइनस टू। इतनी बात क्लियर समझ में आ गई। अब हम लोग क्या करेंगे, इस जगह में ये वैल्यू को पुट कर देंगे, तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर प्लस यहाँ पर हो गया six x minus a plus four और फिर यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास a minus two equals to हो गया हमारे पास जीरो। ये बात क्लियर हो गई, समझ में आ गया। अब हमें क्या करना है, देखो यहाँ पर ना जैसे हम लोगों ने पिछले क्वेश्चन को किया था, अब वैसे ही इसमें भी करेंगे। हमें ये सॉल्व करके यहाँ पर क्या लाना है, सिक्स लाना है। ये जो x है ना, वेरिएबल जो होता है ना, उसको नहीं ध्यान देते। जैसे कि यहाँ पर आ जाओ, हम लोगों ने क्या किया था, इसको ऐसा सॉल्व किया था ताकि हमें टू बी माइनस वन मिल जाए। हमें वेरिएबल से मतलब नहीं होता, हमें सिर्फ नंबर से मतलब होता है जो कि यहाँ पर है। वही चीज़ इधर भी देखो, यहाँ पर क्या है, सिक्स एक्स है, तो हमें हमें एक्स से मतलब नहीं, हमें सिक्स से मतलब है। अब हमें क्या करना है, इसको सॉल्व करके सिक्स लाना है। तो चलो चेक करते हैं कैसे सिक्स आएगा, क्या प्लस करने में आएगा या माइनस में। तो यहाँ लिखा हमने ए प्लस फोर, हम माइनस करके देखेंगे क्योंकि माइनस से ही आ जाएगा। यहाँ पर आ जाएगा a minus two equals to zero कर दो या फिर ऐसे रहने दो। अब यहाँ पर आ जाएगा ए प्लस फोर, ब्रैकेट खुलेगा, माइनस के अंदर मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये minus a plus minus minus हो जाएगा प्लस, यहाँ पर हो गया टू इक्वल्स टू, देखो ये माइनस का ये प्लस का कैंसिल, फोर और टू क्या हो गया हमारे पास, सिक्स हो गया, सिक्स हो गया हमारे पास। सिक्स कब आया, या हमने a plus four minus a minus two लिखा, तो हम लोग क्या करेंगे, इस सिक्स की जगह पे, इस सिक्स की जगह पे ये पूरी वैल्यू को पुट कर देंगे, इस वैल्यू को पुट करेंगे। तो यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास एक्स स्क्वायर, यहाँ पर हो गया प्लस, यहाँ पर हो गया ए प्लस फोर और माइनस, यहाँ पर हो गया हमारे पास ए माइनस टू और फिर यहाँ पर माइनस ए प्लस फोर, ये भी हो गया। और यहाँ पर आ जाओ, ये हो गया हमारे पास a minus two equals to हो गया हमारे पास ज़ीरो। अब एक चीज़ यहाँ पर ध्यान देना, यहाँ पर क्या लिखा था पीछे x, अब इस x को भी हमें लिखना पड़ेगा, यहाँ पर x लिख देते हैं। अब हम लोग क्या करेंगे, इस x के अंदर मल्टीप्लाई कर दो, यहाँ पर हो गया एक्स स्क्वायर, ये हो गया प्लस, यहाँ पर हो गया ए प्लस फोर। देखो अगर हम यहाँ पर चाहे तो ये दो लाइन का काम, ये तीन लाइन का, ये पूरा एक लाइन में ही कर दे, हमें बार बार करने की ज़रूरत ना पड़े। बट यहाँ पर आपको हर एक चीज़ समझ में आए इसलिए हम एक एक स्टेप करते हैं अलग अलग लाइन में। देखो x का अगर चाहते डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर सकते थे, पीछे वाले क्वेश्चन में भी x का हम चाहते तो डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर देते और यहाँ पर माइनस का भी कर देते। बट कभी कभी क्या होता है, कुछ बच्चों को नहीं ये चीज़ समझ में आती तो एक एक स्टेप में समझाते कि हर एक को ये चीज़ समझ में आ जाए, इसीलिए थोड़ी वीडियो बड़ी हो सकती है। बट अगर आप ये वीडियो पूरी देखोगे ना तो आपसे प्रॉमिस है कि भैया आप कभी भी नहीं भूलोगे। यहाँ पर हो जाएगा माइनस, ये हो गया ए प्लस, यहाँ पर हो गया फोर और यहाँ पर आ गया हमारे पास a minus two equals to हमने कर दिया ज़ीरो के। इतनी बात क्लियर हो गई। अब हम लोग इसमें से कुछ कॉमन लेंगे और इसमें से कुछ कॉमन लेने की कोशिश करेंगे। यहाँ हमें कॉमन सिर्फ x दिख रहा है तो x ले लिया, यहाँ पर आएगा x प्लस, ये हो गया हमारे पास a प्लस, ये हो गया हमारे पास फोर। इतनी बात क्लियर हो गई।
अब यहाँ पर हो गया माइनस, अब इसमें से हम लोग क्या कॉमन लेंगे, इसमें से कॉमन लेंगे ए माइनस टू कॉमन ले लिया, तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास x माइनस ये हो गया ए प्लस हो गया हमारे पास फोर, ये हो गया इक्वल्स टू हमने कर दिया ज़ीरो के। अब देखो x plus a plus four, okay एक सेकेंड, ये जब माइनस हमारा बाहर आया ना तो ये अंदर वाला साइन चेंज हो जाएगा, माइनस से प्लस बन जाएगा। तो x plus a plus four, x plus a plus four हो गया, इसे एक ब्रैकेट में कर देते हैं, x प्लस यहाँ पर हो गया a प्लस ये हो गया हमारे पास फोर, और यहाँ पर x और ये दूसरे ब्रैकेट में हो जाएगा x, ये हो गया माइनस ए माइनस टू हो गया, और यहाँ पर कर दिया हमने इक्वल्स टू ज़ीरो, ये दोनों ही हमारे ज़ीरो के इक्वल हो गए। तो यहाँ पर लिखेंगे x प्लस यहाँ पर हो गया हमारे पास a प्लस ये हो गया फोर इक्वल्स टू हो गया ज़ीरो के, ये हमारा प्लस का है, इक्वल के इस साइड जाएगा तो ये माइनस का हो जाएगा हमारे पास a प्लस ये हो गया हमारे पास फोर। अब यहाँ पर x माइनस यहाँ पर हो गया a माइनस टू, ये माइनस का है और ये इक्वल के इस साइड जाएगा तो ये प्लस का हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास a माइनस टू। यही हो गया क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव का हमारा आंसर। आई होप यहाँ पर आपको क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव भी समझ में आ गया है। आज की वीडियो में बस इतने ही क्वेश्चन करेंगे, बाकी के जो क्वेश्चन है वो आपको मिलने वाले हैं नेक्स्ट वीडियो में, और नेक्स्ट वीडियो की लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। और जाने से पहले भाई साहब अब हमें कमेंट करके ज़रूर बता दिया करो कि आपको वीडियो कैसी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो भी कमेंट करो, नहीं अच्छी लगी, कहाँ प्रॉब्लम है, कहाँ कुछ आपको समझ में नहीं आ रहा, वो भी कमेंट करके आप हमसे पूछो, या फिर इंस्टाग्राम में भी आप पूछ सकते हो। और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आपको NCERT और RS Aggarwal दोनों के ही सोल्यूशन मिले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखना। Bye bye, tata, take care.